नमस्कार, कैपिटल टीवी की स्पेशल स्टोरी देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ साइबा। हिंदुस्तान की संस्कृति है कि यहाँ पर लोग मिलजुल कर त्योहारों को मनाते हैं, एक दूसरे की खुशी में खुश होते हैं। यही भारत की विरासत है। लेकिन कुछ लोगों की वजह से हमारी विरासत पर हमले होते हैं, हमारी गंगा जमुनी तहजीब को बदनाम करने की कोशिश की जाती है। कुछ ऐसा ही नजारा एक बार फिर से देखने को मिला है, जिस वक्त पूरे देश में मां Saraswati का विसर्जन करने के लिए लोग बाहर निकले हुए थे। ऐसे में बिहार में कुछ ऐसा हुआ जिसने हर किसी को हैरान कर दिया। तो क्या कुछ है पूरा मामला, सब कुछ आपको हमारी स्पेशल स्टोरी में एक एक करके बताते हैं। देश में मां Saraswati के विसर्जन को लेकर अलग अलग तरीके से लोगों ने तैयारियां की, लेकिन ऐसे में बिहार से आई खबर ने सबको सोचने पर मजबूर कर दिया कि आखिर कोई ऐसे कैसे कर सकता है। दरअसल बिहार के Darbhanga और Sitamarhi में पंद्रह फरवरी दो हज़ार चौबीस को मां Saraswati की मूर्ति के विसर्जन के दौरान पथराव और झड़प की घटनाएं सामने आई, जिसने एक बार फिर से सियासी गलियारों में हलचल भी तेज कर दी है और लोगों पर भी सवाल उठा दिया है कि आखिर उनकी मानसिकता इतना ज्यादा नीचे कैसे गिर सकती है। इसमें पहली घटना Darbhanga की है, जहां पर मूर्ति विसर्जन के लिए निकले जुलूस पर पत्थरबाजी की गई और कथित तौर पर तेजाब तक फेंका गया। बताया जा रहा है कि जब मूर्ति विसर्जन के लिए जुलूस मस्जिद से थोड़ी दूर पहले मुड़ ही रहा था, तभी उस पर पत्थरबाजी शुरू हो गई। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक ये घटना भालपट्टी ओ पी के मुड़िया पंचायत पर मौजूद कसाई टोला की है, जहां पर शाम करीब पांच बजे मूर्ति विसर्जन के लिए जा रहे लोगों पर पत्थरबाजी कर दी गई। बताया जा रहा है कि मूर्ति विसर्जन के रास्ते से दो ट्रैक्टरों को पहले भी लौटाया जा चुका था। पत्थरबाजी की इस घटना में काफी लोग घायल भी हो गए। रिपोर्ट के मुताबिक पत्थरबाजी शुरू होते ही अचानक भगदड़ मच गई। लोग प्रतिमा को छोड़कर वहीं से भाग निकले। इस दौरान Saraswati प्रतिमा को भी तोड़ दिया गया, जिसके बाद लोग भड़क उठे। इसके बाद भीड़ ने घरों, दुकानों में भी काफी ज्यादा तोड़फोड़ की और इस दौरान कई गाड़ियों को भी निशाना बनाने की बात सामने आई है। उपद्रव की सूचना मिलते ही Darbhanga के डी एम, एस एस पी और भारी संख्या में पुलिस बल और मौके पर पहुंचकर लोगों को शांत कराता हुआ भी नजर आया।
पट्टी ओ पी अंतर्गत मुरिया पंचायत में सूचना प्राप्त हुई कि मूर्ति विसर्जन के दौरान दो पक्षों में तनाव उत्पन्न हो गया है।
इमीडिएटली वरीय पुलिस अधीक्षक के साथ मैं और जिला प्रशासन, मंडल पदाधिकारी, पुलिस पदाधिकारी सब लोग यहाँ उपस्थित हुए और अभी वार्ता की गई है। मूर्ति विसर्जन का जो काम ड्यू था, सभी लोगों से बात करके मूर्ति विसर्जन के लिए भेज दिया गया है। तो विवाद का विषय वस्तु समझ में आया है कि सड़क पे किस जगह से मूर्ति को टर्न लेना है, इसको लेकर के कुछ लोग व्यवधान उत्पन्न कर रहे थे। कुछ लोगों का कहना था कि जो पुराने मुखिया जी का घर है वहां से टर्न लेना है। कुछ लोग उसमें आ, कह रहे थे कि नहीं, पांच कदम पीछे से टर्न लेना है। इसी बात को लेकर के बात आगे बढ़ी है। आ, अभी दो मूर्ति, ये भी सूचना थी कि दो आ, जो ट्रैक्टर पे मूर्तियां थी वो पहले टर्न लेकर के वापस लौट भी चुकी थी, उसके बाद इस प्रकार से किया गया है। तो जो लोग उपद्रव किए हैं उनकी पहचान की जाएगी और उन पे जो विधि सम्मत है वो कानूनी कार्रवाई की जाएगी।
पत्थरबाजी की सूचना है।
जो जो मूर्ति घुमाने के दौरान दो मूर्ति जब टर्न ले ली और तो ये बात आई कि पत्थर चलने लगा, पत्थर चलने की बात सामने आई है और कुछ घरों में भी जो उसके शेड वगैरह हैं बाहर से उसको गिरा दिया गया है। ये भी चीज देखने में आ रहा है। इसको हम लोग चिन्हित करेंगे कि कौन लोग ये काम किए हैं और जो लोग भी किए होंगे प्रशासन और कानून से बढ़ के कोई नहीं है, उन पर सख्त से सख्त कार्रवाई की जाएगी।
भालपट्टी थाने में तैनात प्रिंस कुमार यादव ने मीडिया से बातचीत में बताया है कि यात्रा के मार्ग परिवर्तन को लेकर अचानक तनाव हो गया। यात्रा कसाई मोहल्ले से होकर गुजर रही थी, तभी पत्थरबाजी की जाने लगी। जब ये पूछा गया कि क्या यात्रा किसी मस्जिद के पास से होकर गुजर रही थी, तो उन्होंने साफ तौर पर इस बात से इनकार कर दिया और इस बात को नकार दिया। उन्होंने कहा कि लोग मस्जिद के पास पहुंचे नहीं थे, फिर भी ये हमला हुआ। इस मामले में अब तक आपको बता दें कि तेरह लोगों को भी गिरफ्तार किया जा चुका है। और इतना ही नहीं, इस बवाल के बाद Darbhanga के डी एम राजीव रोशन खुद पूरी रात उपद्रव की जगह पर कैंप करते रहे। मीडिया से बातचीत में डी एम राजीव रोशन ने कहा कि मुरिया पंचायत में प्रतिमा विसर्जन के दौरान दो समुदायों के बीच में झड़प हो गई। हमने दोनों पक्षों से बातचीत की और विसर्जन के काम को आगे बढ़ाया। आगे उन्होंने बातचीत में बताया है कि प्रतिमा विसर्जन का रास्ता कहां से मुड़ना है, कोई पांच कदम आगे तो कोई थोड़ा पीछे। यहीं से ये पूरा विवाद शुरू हुआ था, जिसमें पथराव की स्थिति तक नौबत आ गई। कई घरों के शेड भी टूट गए हैं। डी एम ने इस बात की भी जानकारी दी है कि उपद्रवियों की पहचान करके उनके खिलाफ कार्रवाई भी की जा रही है। तेजाब फेंकने की बात पर उन्होंने कहा कि अगर ऐसी बात सामने आ रही है तो इसमें जांच की जाएगी और जांच के बाद ही साफ हो पाएगा कि ऐसा कुछ हुआ है या नहीं। Darbhanga सदर के अनुमंडल पुलिस अधिकारी ने ये बताया कि शाम लगभग पांच बजे भालपट्टी थाना के मुरिया गांव में Saraswati प्रतिमा के विसर्जन के दौरान दो पक्षों में झड़प हुई, जिसमें कई लोग घायल भी हो गए। घटना की जानकारी मिलते ही वरीय अधिकारी मौके पर पहुंचे और मौके पर पुलिस बल तैनात किया गया और मजिस्ट्रेट भी लगातार इस स्थिति पर नजर बनाए हुए हैं।
जांच के हिसाब से आगे की कार्रवाई की जाएगी और फिलहाल मौके पर शांति बताई जा रही है। सोशल मीडिया पर हमले से जुड़े वीडियो हो रहे वायरल। इस पूरी घटना से जुड़े हुए वीडियो भी सोशल मीडिया पर तेजी के साथ वायरल हो रहे हैं, जिसमें अलग अलग दावे भी किए जा रहे हैं। त्रिमी नाम की यूजर ने ट्वीट करते हुए लिखा है कि इस्लामिक भीड़ ने Saraswati पूजा मूर्ति विसर्जन यात्रा पर हमला कर दिया। उन्होंने मां Saraswati की मूर्ति को तोड़ डाला। इस दौरान हिंदुओं के घरों पर हमले हुए, कई लोग घायल हो गए। इतना ही नहीं, दूसरी तरफ स्वराज्य की पत्रकार स्वाति शर्मा गोयल ने भी ट्वीट किया है। उन्होंने Darbhanga हिंसा से जुड़े वीडियो को शेयर किया है। उन्होंने इस घटना के बारे में ट्वीट करते हुए लिखा है कि ये वीडियो बिहार के Darbhanga की है। यहाँ Saraswati पूजा कार्यक्रम के दौरान कसाई मोहल्ला पहुंचते ही हमला कर दिया गया और एक हिंदू त्योहार को हिंसक घटनाक्रम में बदल दिया गया, जिसमें कई लोग घायल हो गए। उन्होंने आगे ऐतिहासिक गलतियों का भी जिक्र किया है। इतना ही नहीं, Darbhanga की तरह ही Sitamarhi से भी ऐसी ही घटना सामने आई। दरअसल एक रिपोर्ट के मुताबिक Sitamarhi के परिहार थाना क्षेत्र में माता Saraswati की प्रतिमा का विसर्जन करने जा रहे समूह पर पत्थरबाजी की गई और ये घटनाक्रम मसहा टोला वार्ड नंबर तेरह का है। जानकारी के मुताबिक प्रतिमा विसर्जन के लिए निकाली गई यात्रा पर पथराव हुआ तो जवाब में दूसरी तरफ से भी जमकर पत्थर फेंके गए। इसमें कई लोगों के घायल होने की खबर भी सामने आई और इस घटना की जानकारी मिलते ही थाना अध्यक्ष राजकुमार गौतम ने स्थिति को संभाल लिया है। फिलहाल यहां पर भी स्थिति काबू में है। मौके पर भारी पुलिस बल को भी तैनात किया गया है। आपको यहां पर यह जानना भी बेहद ही जरूरी है कि ये पहली बार नहीं है जब इस तरह का मामला सामने आया है। अभी पिछले महीने यानी जनवरी में जब भव्य राम मंदिर की प्राण प्रतिष्ठा होनी थी, उस मौके पर भी कुछ ऐसा ही नजारा देखने को मिला था। दरअसल सिंहवाड़ा थाना क्षेत्र के भपुरा गांव में बाईस जनवरी को श्री रामलला की प्राण प्रतिष्ठा के उत्सव में निकाली गई शोभा यात्रा पर असामाजिक तत्वों ने पत्थरबाजी कर दी। इस दौरान उपद्रवियों ने दो बाइक के साथ साथ डी जे बाजा वाहन के अगले भाग को बुरी तरह से क्षतिग्रस्त कर दिया। अचानक हुए इस घटना से शोभा यात्रा में शामिल राम भक्तों में अफरा तफरी की स्थिति भी बन गई। सभी जान बचाकर इधर उधर भागने की कोशिश करने लगे और इसमें कई लोग चोटिल भी हो गए। उधर सूचना पर पहुंची पुलिस ने सभी उपद्रवियों को खदेड़ दिया और कुछ वक्त के बाद ही काफी संख्या में पहुंचे शोभा यात्रा के समर्थकों ने जमकर आक्रोश भी व्यक्त किया। हालांकि थाना अध्यक्ष शैलेश कुमार, दारोगा शंभू ठाकुर ने स्थिति को नियंत्रित करने की कोशिश की, लेकिन आक्रोश को देखते हुए जिला मुख्यालय को भी सूचना दे दी गई। इसके बाद नगर एस पी सागर कुमार, सदर एस डी ओ चंद्रिका अन्नी के नेतृत्व में कई थाने की पुलिस भी पहुंची, तब जाकर स्थिति को नियंत्रित किया गया। इसके बाद भरहुल्ली और भवानीपुर गांव के गणमान्य लोगों और जनप्रतिनिधियों के साथ बैठक की गई।
सभी से शांति बनाए रखने की भी अपील की गई। साथ ही उपद्रव करने वालों पर कड़ी कार्रवाई की चेतावनी भी दी गई और नगर एस पी ने कहा कि दोषियों की पहचान की जा रही है, स्थिति सामान्य है, आगे की कार्रवाई जारी है। वहीं घटना स्थल पर पुलिस भी लगातार कैंप करती हुई नजर आई। घटना के संदर्भ में बताया जाता है कि कलवाड़ा से डी जे वाहन और बाइक के साथ श्री राम भक्त शोभा यात्रा के साथ ही महिसरी होते हुए भपुरा पहुंचे और इसी बीच में दर्जनों की संख्या में लोगों ने विरोध करते हुए रास्ते को बाधित करने की कोशिश की। विरोध करने वालों का कहना था कि इस मार्ग से शोभा यात्रा नहीं जाने देंगे। सभी प्रशासनिक अनुमति पत्र दिखाने की मांग कर रहे थे और उसके बाद दोनों पक्षों में बहस होने लगी। एक पक्ष रोकने में लगे हुए थे तो दूसरे पक्ष हर हाल में जाने के लिए बेताब नजर आए। हालांकि कुछ लोगों के समझाने के बाद दोनों पक्ष शांत हो गए और शोभा यात्रा वापस कलवाड़ा चली गई। इस बीच में सूचना पर पहुंची पुलिस ने कलवाड़ा जाकर शोभा यात्रा में शामिल राम भक्तों को बिना प्रशासनिक अनुमति के दूसरे पंचायत में जाने से भी मना कर दिया। पुलिस ने कहा कि आदेश की अवहेलना हुई तो कार्रवाई सख्त करेंगे। हालांकि पुलिस के जाते ही शोभा यात्रा दोबारा भपुरा पहुंच गई और उसके बाद देखते ही देखते पत्थरबाजी होने लगी और जो जहां थे वहीं से भागने लग गए। इस बीच में कुछ लोग अपनी जान बचाने के लिए अपनी बाइक को छोड़ तक फरार हो गए, जिसे उपद्रवियों ने क्षतिग्रस्त कर दिया। वहीं डी जे बाजा वाहन के चालक भी अपनी गाड़ी छोड़कर फरार हो गए और इसके बाद इस गाड़ी के अगले भाग को भी क्षतिग्रस्त कर दिया गया। मौके पर सदर S D P O Amit Kumar, Kamtaul circle inspector Yogendra Ravidas के साथ ही कई थाने की पुलिस मौके पर कैंप करती हुई नजर आई। हालांकि इस बार भी कुछ इसी तरीके का मामला देखने को मिला है, जिसके बाद पुलिस प्रशासन पूरी फुर्ती के साथ उपद्रवियों को खदेड़ने में लगा हुआ नजर आया। लेकिन सोचने वाली बात यह है कि किस तरह से कुछ लोगों की वजह से सभी लोगों को बदनामी सहनी पड़ती है और हमारे देश की सभ्यता पर भी लोगों को उंगली उठाने का मौका भी मिलता है। आपका क्या मानना है इस रिपोर्ट को लेकर, हमें कमेंट करके जरूर बताइए। फिलहाल के लिए इतना ही, बाकी तमाम खबरों के लिए आप देखते रहिए कैपिटल टीवी। नमस्कार।